लखी नंबर चार जिसका लखी नंबर मुलांक नंबर चार है उनका आज हम लोग बात करेंगे उनके नेचर के बारे में उनके कारे व्यवसाई के बारे में और उनकी नत्रित्पक शमता के बारे में और उनका लखी दीन और लखी कलर और लखी स्टोन के बारे में बात मुलांक जिसका 4 होता है तो किसी भी महिने में 4 तारिक को जिसका जन्भुआ हो, 13 तारिक का जिसका जन्भुआ हो, 22 तारिक को जन्भुआ हो और 31 तारिक को जन्भुआ हो यानि कि 4 और 13, 22 और 31 इन डेट में किसी भी मन्थ में किसी का भी जन्भुआ हो उनका मुलांक नंबर 4 बजता है। और इस चार नंबर का मतलब यू समझे इस तरह के जो लोग होते हैं वड़े ही परिवर्थण शील होते हैं। इनके लाइफ में सिर्फ उतराव और चड़ाव होता है। बहुत जयादा उपर नीचे लाइफ होता है। और इन व्यक्ति को, चाहे वो मेल हो या चाहे फिमोल हो, उनको जब तक कोई तीसरा आदमी mentally support नहीं करता है, तब तक वो आगे बढ़ने में असमर्थ हो जाते हैं, और डरते हैं, क्यों? कि उनके पास planning इतनी होती है, कि उनको करना क्या है, चार नंबर जिनका है, उनका जो न साथ जुड़ी जाते हैं, वो उनहीं के जैसे हो जाते हैं, ऐसे भी लोग दूसरे से बड़े प्रभावत तो चार नंबर के लोग हैं, वो दूसरे से बड़े प्रभावत तो उनके friend circle में, अपने जनों में, अगर कोई काम कर रहा हो और बहुत बढ़िया कर रहा हो, तो प यह कहा गया है कि परिवर्तन ही संसार का नियम है, तो परिवर्तन करने पूरी बात नहीं है, लेकिन जब आप परिवर्तन करते हैं, तो confidence के साथ आप उस कार्य पत पर continue लगे रहें, आप चेंज मत करिए, और अगर आप ऐसा करके देखिए तो आप कितने अच्छे अपने म हैं, तो आपको वकालत करना चाहिए, astrology से रिलेटेड पढ़ाई करना चाहिए, विज्ञान से रिलेटेड पढ़ाई करना चाहिए, science से रिलेटेड अगर आप करना चाहते हैं, और इस कार्य परिवसाय में अगर आप करते हैं, तो इसमें आप बहुत सफल भी होंगे, आप बड़े भाविक होते हैं, किसी के उपर जल्दी ट्रस्ट करने वाले ब्यक्ति हैं आप, तो प्रयास करना चाहिए कि थोड़ा सावधानी बढ़ते हैं, अगर आप, आप में एक बीक पॉइंट आपका है, ये बताता है कि अगर आप नशा करते हैं, ड्रिंक करते हैं, तो चाहिए, और प्रयास करिए, जैसे मैंने बताया था, कि आपको वाइट कलर, ब्राउन कलर आपके लखी कलर है, और अगर आप कुछ पहनना चाहते हैं, तो आपको या तो मानिक के रूबी पहनना चाहिए, या आपको गोमेद पहनना चाहिए, ये दोनों इस्टोन, वेंजडे और संडे, ये दो दिन आपके लिए लखी डे होंगे, इन डे पे आप काम करके देखी, आप बिल्कुल सफल होंगे, फिर हमारे अगले वीडियो में नमबर पांच के लिए हम लोग मिलेंगे, नमस्कार.